किसान साथियों के सामने चुनावती आती है चारी की रंजगी की उनके पश्वों के लिए तो अभी बहुत जादा प्रसलन में है नेपियर ग्रास जो बहुत जादा प्रसलन में अभी और किसान साथी इसका किस परकार से फाइदा ले सकते हैं किस इसका संशेक्त में हमें बत एक मल्टिकर्ट ग्रास है और आज की तारिक में हाईवेड निया फिर ग्रास उफलब्ध है जो की अच्छे जो भारतिय संस्तान है जैसे जांसी का है ग्रास का इंस्ट्यूट उसके दुआरा भी डवलप की हुई है कोईंबटूर इंस्ट्यूट के मारपत भी डवलप की और इसमें सबसे बड़ा फायदा राजस्तान के एक योजना सरकार के द्वारा ले गई है जिस योजना के अंत्रगत राजस्तान की प्रतेग ग्राम पंचायत में दो किसानों का लाबानित किया जाना है और उसमें पॉइंट वन हैक्टियर जो जमीन है उसके अंदर सेपल उसमें लगानी पड़ती है और किसान कहीं से भी चाहिए वो सरकारी इंस्ट्यूट हो चाहिए उनिविशिटी हो चाहिए करसी विज्ञान के अंदर हो या कोई प्रोग्रेशिव फार्म हो जिसने पहले सही एक अच्छी क्वालिटी की हाईवीड ने पिर ग्रास उगार कि उसके लिए विभाग या अदिकारी पहले उस किसान का वह या उस इंस्ट्यूट का वेरिफिकेशन करते हैं सत्यापन करते हैं राज किसान आयब के मार्पत और जब वह सही वेराइटी होती है तब किसानों के रिक्मंडेशन करते हैं किसान अपना मौल भाव करके जो भी दरें हैं उसकी वह अपने ओफर करता है अपने दरें और दरें किसान उन दरों पर वहां से ले सकता है और उसके बाद में किसान के खाते में डीबीटी किया जाता है इसका एक कमेटी बनी हुए है जिसमें साइक कर्से दिकारी और वहां का कर्सी प्रवेशक वह उसका भोत होती होती है और साल बर चारा नहीं मिल पाता है और चारा भी मिलता है तो सूका और तोड़ी वगर मिलता है लेकि इस नेफिर ग्रास में साल बर किसान हरा चारा ले सकता है एक फाइदा यह है कि एक बार किसान ले लिया लगा दिया तो उसको छह साथ साल तक दुबरान लगा नहीं होती है और हर बार में उसके फुटान होती रहती है जी